शेर यार, आप खालो को समझाएं, किसी दिनना में बहुत बुरे तरीके से पेशाओंगी उनसे क्यों आप क्या हुआ है, फिर कुई ताना दिया उन्हें इस बार तो मैंने भी ताना दिये उन्हें, और अपसे यही करूँगी उनकी साथ और अफान के इरादे भी कुछ ठीक नहीं लग रहे है, मुझे कैसे इरादे? जब से उसका नाम एनी के साथ जुड़ा है, वो अपने आपको कुछ जादे ही समझने लगा है जैसे ही घर आता है, उसे एनी की फिकर लग जाती है इसलिए मैं मना करता था कि उस इंसान को इतना टीज मत करो कि वो बिफर जाए इसलिए एनी कितनी जादा साइड लेने लगा है वो उचे तो एनी की भी समझने आती है, कभी कोई फैसला ले लेती है, कभी कुछ और अब मुझे लगता है कि अफान फिर से ना युनिवर्स्टी के लिए उस पर प्रेशर डालेगा एनी में उसकी दिल्चस्पी ऐसे ही नहीं इस तरह वो उस हिससे का भी मालिक बन जाएगा जो मैं रोज भाई एनी के लिए छोड़ कर गए क्या हो गया शर्यार आपको, आपके सोच तो ऐसी नहीं थी, मुझे आपसे ये उमीद नहीं थी और कल तक तो आप एनी की साइड ले रहे थे सिर्फ एनी की पढ़ाई की हाँ तक लेकिन जो आफ़ान वाला मामला है अगर उसमें प्रैक्टिकल होके सोचो तो यहीं नितिजा निकलता है उस बाग और तुम अपनी बेहन से काओ कि उससे दूर रहे क्योंकि बद्नामी से बेहतर है थे आद है नहीं मेरी बेहन को लालच है और नहीं अफ़ान को होगी हाँ यह जरूर है कि जब से अउलाद हुई है न वो मुझसे दूर हो गए एक लम्हा भी उमर को मेरे साथ नहीं रहने देती तुम्हें बच्चे की पड़ी हुई है इससे भी बढ़कर टेंशन्स है ममी और खाला मिलकर अफ़ान कर रिष्टा आइमा से करवना चाहते है और अगर एनी वाली बात जादा बढ़ गई न तो अफ़ान को रोकना मुश्किल हो जाएगा मेरे तो ये समझ नहीं आ रहा है कि आप अफ़ान से खुद बात क्यों नहीं कर लेते हैं देखो अगर तुम इस घर में अपनी पुजिशन मजबूत करना चाहती हो और ममी की निगाहों में अच्छा बनना चाहती हो न तो फिर एनी को रोपना होगा क्योंकि जब एनी कोई खुआश नहीं करेगी तो आपकान खुद बहुत चुप हो जाएगा